हाई फ्रेंट बैंक ओफ इंडिया का पास्ट बूक आपका सीएस्पी पॉइंट पे इमाजनसी में कस्टमर को कैसे पोवेट कर सकते हो चलो थोड़ा उसका डेमो दिखाते हैं यह मेरे पास सब्टेयर है सब्टेयर में जाके आपको प्रिंट का मन देना पड़ेगा दिख ल आइसा है और यह जो फॉंड यूज किया है यह आपका बैंक काई फॉंड है देख लिए इधर पर नोटिफिकन चला आया प्रिंट है सक्सेस्पूल बोलके और इस सब्टेयर कैसे चला ना है उसका थुरा डेमो देखा दे रहा है इसक्स पाइंट टू है बैंक मित्रों का अभी लोगिंग कर रहे है कि लोगिंग रॉंग पास्वर्ट पास्वर्ट सही नहीं डाला कि डाल दिया दिख लिए आपका इंटरफेस आइसा आएगा इसमें आपका कस्टोमर का नेम गर्जिया नेम भीलेज पोस्ट पिन कोट उसका बाद अकाउंट नंबर से नंबर ड पिताजी का नाम गर्जिया नेम उसका बाद आप एकाउंट ओपिनिंग डेट और इसू डेट देगे सेफ करके कस्टोमर को पास्वर्ट कर सकते हो और इसका थोड़ा मिनवाली करके आपको दिखा दे रहा है इसमें आपका होगा कस्टोमर का नेम जो फ्रम नहीं रहने से मिनवाली टाइप करके कर सकते हो जैसे कस्टोमर का इसमें नाम डाल दीजिए कश्टोमर नेम डालने के बाद कस्टोमर का डेट औरंसर नहीं है फिर भी आप डाल सकते हो रैकोड के लिए डालने के बात आपकर गरजियन नेम डिमो के लिए एक डाल दे रहे है नेम है उसका बात विलेज कस्टॉमर का विलेज डाल दीजिए डालने के बाद इसमें कस्टमर का पोस्ट आएगा होने के बाद आप कस्टमर का पीन कोड डाल दीजिए डालने के बाद Mobile No. और कितना ऐमाउंट से अपने कस्टमर का एकॉंट खुला है वह भी डाल सकते हो रेकॉट के लिए उसका बाद account No. अट कंफर्म एकॉंट No. डाल दीजे और नौर्मल प्रिंटर में भी आप प्रिंट कर सकते हो सब्सक्राइब से उसका बाद आप कस्टोमर आईडी मतलब सी एप नंबर डाल दीजिए डेमो के लिएक डाल दे रहा है डालने के बाद इसमें आप चेंज कोट कर सकते हो तो फिलाल छोल दे रहा है नमीनिका नेम डाल दीजिए इदर ये भी छोड़ते रहा है पेन कट अधन नंबर डाल दे रहा है डालन लेके बाद एकाउंट ओपिनिंग डेट इसू डेट देने के बाद देख लिजिए सब सही है कि नि उसके बाद सेप कर दीजिए ओके अभी नाम का उपर क्लिक करके प्रिंट आप्शन में जाके येस देख लिजिए ऐसा प्रिंट प्रिंट करने से अपका प्रिंट में प्रिंट हो जाएगा